Hello guys, this is your YouTube channel market mover. देखिए, आज इस वीडियो पे डिस्कशन करेंगे रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड के बारे में, क्योंकि रिलायंस कम्युनिकेशन के रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा चर्चाएँ चल रही है और जिसका असर इसके इस, इस इसके ट्रेडिंग सेशंस पे हम लोगों को देखने को मिल रहा है। पिछले एक महीने से अगर स्टॉक की बात की जाए तो डेढ़ रुपये से ये स्टॉक तीन रुपये तक पहुंच गया, लगभग आपको हंड्रेड परसेंट का रिटर्न इस स्टॉक ने निकाल के दे दिया और कंटिन्यूअस अपर सर्किट में रहा है ये स्टॉक। अगर छः महीने की बात करूं तो छः महीने में इस स्टॉक ने 75 का लो बनाया था, जो कि स्क्रीन के पास आपको देखने को मिल रहा है। तो ये एक बहुत ही बड़ी मतलब अपॉर्चुनिटी होगी आपके लिए कि इस स्टॉक पे अगर आपने पोजीशन बनाया होगा तो आप इसके बाद अपनी डिसीजन एक बार ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि स्टॉक पे क्या होगा फिर आगे जाके आपको हो सकता है कि इस पे लोअर सर्किट का दौर देखने को मिले, क्योंकि खबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को ध्यान में रखना। जिन लोगों ने नीचे के लेवल पे 75, 85, 90, 1 रुपीज़, एक रुपये दस पैसे, बीस पैसे, जितने में भी आपने इस पे माल उठा रखा है, अगर आप बहुत लंबा सोच रहे हैं तो डेफिनेटली आप एक आ, कुछ ना कुछ इस स्टॉक पे देखे होंगे। स्पेक्यूलेशंस पे नहीं जाना है, क्योंकि देखिए खबर तो अफवाहें बहुत है कि रिलायंस कम्युनिकेशन को आ, आ, मुकेश अंबानी जी मतलब रिलायंस जियो इसे ख़रीदने वाली है, रिलायंस इंडस्ट्री ख़रीदने वाली है। ऐसी खबरें आज से नहीं बहुत पहले से मार्केट में चलाई जा रही हैं। तो जो भी हो, अभी तक एन एस सी या बी एस सी के एक्सचेंज पे रिलायंस कम्युनिकेशन के तरफ से जो भी एन सी एल टी का प्रोसेस हो रहा उसके रिगार्डिंग जो बिड्स लगे हैं उसमें नाम एक बार आया था, लेकिन इसके बाद और कोई खबर आई नहीं है। क्लियर इन्फॉर्मेशन रिलायंस इंडस्ट्री की तरफ से भी स्टेटमेंट नहीं दिया गया, तो इस चीज़ को समझना है। और बाकी आपने अगर कुछ देख के इस पे पोजीशन बनाया तो डेफिनेटली अच्छी बात है, आप पोजीशन को कैरी कीजिए अपने अकॉर्डिंगली। लेकिन जो खबरें हैं उस खबर को मैं आपके साथ शेयर करूंगा और उस खबर के डेट के पहले आप एक डिसीजन लेने पे काफ़ी ज़्यादा आपको आसानी महसूस हो सकती है, क्योंकि ऑलरेडी आपने अगर नीचे पे पोजीशन बनाया होगा तो आपको 100% के आसपास में प्रॉफिट मिल रहा होगा। एक रुपये पैंतालीस पैसे पे था ये 26 जून को और आज का डेट है 28 जुलाई, लगभग एक महीने के अंदर में आपको 100% का रिटर्न्स मिल चुका है। तो खबर क्या है, तो चलिए देखते हैं खबर को। देखिए, Reliance industry sorry Reliance communication के तरफ से 24 जुलाई को ये कॉपी सबमिट की गई है और इस कॉपी में बताया गया है कि 31 मार्च 2020 2020 का जो फाइनेंशियल ईयर एंडिंग रिजल्ट है 2020 का क्यू फोर रिजल्ट, वो अनाउंसमेंट किया जाएगा 31 जुलाई 2020 को। तो 31 जुलाई 2020 को आप एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं ये हमें कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएँ, क्योंकि आप इसके शेयर्स को होल्ड कर रहे होंगे तो डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ पता होगा। मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि इस स्टॉक पे प्रॉफिट की गुंजाइश तो बिल्कुल भी नहीं है कि ये प्रॉफिट पे जाएगा। पिछले बहुत सारे क्वार्टर्स पे अगर आप जाके देखेंगे इनकी रिज़ल्ट, तो मैं आपको अभी अभी, अभी लिए चलूँगा। तो 31 जुलाई 2020, ठीक है, ये इम्पॉर्टेंट डेट रहेगा इस स्टॉक के अपर सर्किट के लेवल को ब्लीच करने का, मतलब यहाँ से सर्किट आपको कन्वर्ट होता दिख सकता है। तो आप इस डेट के पहले आप एक डिसीजन लीजिएगा और आप अपने आप से एक सवाल कीजिएगा कि क्या ये कंपनी प्रॉफिट देगी, प्रॉफिट करेगी अपने इस क्वार्टर के एंड पे, और इस सवाल का जवाब हमें ज़रूर एक बार कमेंट सेक्शन पे बताइएगा। मैं आपको अभी पिछले 2-3 क्वार्टर का रिजल्ट आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। जो लोग इस स्टॉक पे बिल्कुल नए हैं, मुझे ऐसा नहीं लगता है कि कोई ऐसे भी लोग होंगे जो रिलायंस कम्युनिकेशन की पूरी हालात को नहीं जानते होंगे। देखिए अभी हम लोग यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे तो क्वार्टरली रिजल्ट 2017 से आपका अवेलेबल है। मार्च 2017 पे ये 1500 करोड़ की सेल्स करती थी, वो सेल्स गिर के दो सौ इकसठ करोड़ पे आ गई है। कंसिस्टेंट आपको डिक्रीजमेंट देखने को मिलेगा, मतलब नीचे आया है इस स्टॉक का सेल्स। तो सेल्स अगर नीचे आएगा और इंटरेस्ट देखिए कंपनी का बढ़ता गया तो नेट प्रॉफिट कहाँ पे गया, तो भैया देख लीजिए कब से है, 2017 से ये माइनस पे ही चल रही है कंपनी। तो आप हमें एक बार ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि इस कंपनी का प्रॉफिट क्या होने वाला और प्रॉफिट क्या होगा नहीं होगा, इसका इम्पैक्ट इस स्टॉक पे क्या पड़ेगा। तो 31 तारीख का डेट जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट नहीं है इस स्टॉक के लिए, अगर आपने नीचे पे पोजीशन बनाया है तो। और इस स्टॉक का 52 वीक हाई कहाँ पे है, तो तीन रुपये नब्बे पैसे पे, लगभग यहाँ से नब्बे पैसे पे दूर है। तो आपको 9 या 8 ट्रेडिंग सेशन पे ये स्टॉक का यहाँ पे 52 वीक हाई आपको नज़र आ सकता है, क्योंकि तीन रुपये पे है और जिस हिसाब से इसका 10-10 पैसे का मूवमेंट हो रहा, तो आने वाले सात आठ से नौ ट्रेडिंग सेशन पे आपको ये जो हाई है वो भी नज़र आता दिखेगा। तो ये इम्पॉर्टेंट चीज़ है। बाकी मर्ज़ी आपकी होगी कि आप कितने समय तक इसे होल्ड करने के लिए लिए हैं और क्या इस स्टॉक को आपने बाई किया है कि ये चार चांद लगा देगा, ऐसा सोच के तो डेफिनेटली एक आ, हो सकता है कि मिरेकल हो जाए और ये स्टॉक 200-300 तक पहुंच जाए। ऐसा बहुत सारे स्टॉक्स पे हुआ है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि नहीं हो सकता। अगर कुछ खबरें बहुत ज़्यादा अच्छी निकल के आई तो स्टॉक ऊपर बहुत भी जा सकता है, लेकिन 31 तारीख से पहले अगर फिर से इसने लोअर सर्किट लगाया और आपने अगर रिसेंटली पोजीशन बनाया तो फिर आपको टेंशन हो सकती है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए एक डिसीजन लीजिए। मैं आशा करता हूँ कि आपको सभी चीज़ें समझा पाया हूँ इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.